Good afternoon everybody, I am your host Vishal. चलिए देख लेते हैं कल मार्केट किस तरफ मोमेंटम कर सकता है, कल के लिए क्या price action एक्सपेक्ट किया जा सकता है और कल मार्केट में सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स क्या होंगे। टू बिगिन विथ, आज दोनों इंडाइसेस में हमें काफ़ी फ्लैटिश ओपनिंग देखने के लिए मिला है। उसके बाद हमने Bank Nifty में डिस्कस किया था कि यहाँ पे जो एक रेंज बनाए, अगर उसके इधर साइड पे एक 15 मिनट्स का कैंडल क्लोज कर देता है तो हमें शायद एक डायरेक्शन का मोमेंटम देखने के लिए मिले। बट कंटिन्यूसली जैसे यहाँ पर एक अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पर थोड़ा सा इसके बाहर की आ, बाहर मार्केट ओपन हुआ था, रेंज के बाहर ओपन होते ही मार्केट वापस नीचे आ गया। उसी रेंज में half an hour forty five minutes के लिए ट्रेड किया और वहाँ से एक finally one hour one hour के बाद में एक uh, यहाँ पर ऊपर की तरफ एक कैंडल क्लोज करता हुआ दिखा। बट इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल पे यहाँ पर एक मार्केट में रेजिस्टेंस आया और वहाँ से मार्केट रिवर्स आके सीधे हमने जो यहाँ पर माइनस सपोर्ट ड्रॉ किया हुआ था उसी के आसपास यहाँ पर स्टॉक ट्रेड करने के लिए वापस आया। Nifty में यहाँ पर आज काफ़ी अच्छा खासा एक ट्रेंड लाइन बना था। आ, ये कुछ मार्केट में आज का जो मोमेंटम रहा है फर्स्ट कैंडल के साथ ही यहाँ पर आज काफ़ी बेयरिश मोमेंटम रहा है। The main event जिसका यहाँ पर आज इम्पैक्ट हुआ होगा वो यूएस में कुछ बॉन्ड यील्ड्स है जहाँ पर उनका थोड़ा सा एक स्पाइक देखने के लिए मिला है, जिसकी वजह से मार्केट में आज थोड़ा सा प्रेशर बना रहा। हो सकता है कि एफआईआई का डेटा शायद थोड़ा सा हमें आज बेयरिश देखने के लिए मिले। मीनवाइल अगर देखते हैं हम यहाँ पे तो एक अच्छा खासा यहाँ पर एक ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला था, बट अभी भी टारगेट अनअचीव्ड है। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो किसी इस ब्रेकडाउन लेवल के आसपास से मार्केट आ, कुछ आ, इसका जो अपर स्विंग है वो कुछ 87 पॉइंट्स के आसपास का है, बट डाउन साइड के लिए अभी तक मार्केट सिक्सटी सेवन सेवेंटी पॉइंट्स के आसपास ही आया है। तो समवेयर अभी भी इसका जो टारगेट है वो अनटच्ड है। तो हो सकता है कि अपसाइड के लिए यहाँ पर आ, ये आ, ये जो ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन यहाँ पर अपसाइड के लिए टेस्ट करने के लिए जा सकता है और फिर वापस मार्केट कल के लिए थोड़ा नीचे आता हुआ दिखेगा। या फिर हो सकता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट अगर यहाँ से 350 से नीचे आता हुआ कंटिन्यूएशन में आ जाए तो वापस 19,300 के पास में एक मेजर सपोर्ट जोन यहाँ पर वापस से क्रिएट होगा और यहाँ से मार्केट कल रिवर्सल होता हुआ दिख सकता है। आ, थोड़ा सा अगर आज देखना होगा कि मार्केट में से कुछ लेवल्स वगैरह आज कुछ क्लियर कर सकते हैं कि हम, the first one would be जो हमने ब्रेकडाउन लेवल दिया था, ब्रेकडाउन लेवल क्लियरली यहाँ पर कुछ खास काम करता हुआ नहीं दिखा है। तो यहाँ पे आ, यहाँ पे आ, मार्केट में काफ़ी अच्छा खासा अभी जो मार्केट में जो सपोर्ट दिखेगा वो सपोर्ट फिलहाल ये ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पर ये रेजिस्टेंस होगा। और नीचे की तरफ अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं मार्केट में जो एक लास्ट रेंज बना हुआ है, अगर मार्केट इससे नीचे की तरफ आता है 19,330 के नीचे आता है तो हो सकता है हमें यहाँ पर मार्केट कल वापस से इसी लेवल के आसपास 318 के आसपास सपोर्ट लेता हुआ दिखे। हो सकता है अगर इसके नीचे आ जाए तो 300 के पास सपोर्ट लेता हुआ दिखे। तो यहाँ पर हमारे पास trading के लिए मौका नहीं रहेगा जब तक 19,300 ब्रीच नहीं होता ऑन the down side.
जैसे ही यहाँ पर मार्केट में थोड़ा बहुत सपोर्ट लिया जाएगा तो यहाँ से हो सकता है कि मार्केट कहीं ना कहीं अपसाइड के लिए यहाँ पर प्लान करेंगे। बट क्योंकि अगर मार्केट ऑलरेडी यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ है तो 300 को ब्रीच करना मार्केट के लिए आसान हो जाएगा, जिसके मोमेंटम के साथ हमें फिर नेक्स्ट जो हमारा सपोर्ट जोन है वो 19,200 के आसपास मार्केट आता हुआ दिख सकता है। ऑन the upside अगर यहाँ पर हम देखते हैं तो क्लियरली कहीं ना कहीं 19,425 के आसपास मार्केट में एक रेजिस्टेंस रहेगा। बट इन केस अगर ये ब्रीच भी होता है तो यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है जिससे आज हमें ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला, हो सकता है कि यहाँ पर मार्केट में कल कुछ सपोर्ट लेने के लिए मार्केट यहाँ पर सॉरी रेजिस्टेंस लेने के लिए मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर जाए, तो यहाँ पर अपसाइड में भी हमारे पास काफ़ी कम मौका रहेगा ट्रेड करने के लिए। सो, कल का दिन कुछ हम इस तरीके से कंसिडर कर सकते हैं कि पहले price action को फॉर्म होने देंगे। रेंज में कुछ खास हमें दिख नहीं रहा है तो जब तक ये 300 का लेवल ब्रीच नहीं होता, इसके नीचे एक 15 मिनट्स का कैंडल क्लोज नहीं होता, तब तक हम कोई प्लान कल ट्रेड प्लान नहीं कर पाएंगे। इन केस अगर इसी रेंज के बीच में रहता तो हो सकता है कि हमें कहीं कल कुछ रेंज बाउंड मार्केट ही देखना मिले, वोलाटिलिटी यहाँ पर देखने के लिए मिले। अपसाइड के लिए हम कल प्लान करेंगे नहीं। आ, अगर कोई कंजर्वेटिव ट्रेडर है तो definitely he would want to sit aside the market, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कल थोड़ा मार्केट में गर्मी बढ़ जाए। सिंपल है, Bank Nifty में भी अगर देखा है तो Bank Nifty में माइनर सपोर्ट जोन जो हम अपना बनाया हुआ था, इट्स क्लियरली नॉट वर्किंग. बस uh, तीन दिन पहले यहाँ पर एक सपोर्ट लिया गया था और यहाँ से मार्केट ऊपर गया था, तो अभी it's time to replace this. यहाँ पे अभी कुछ इस तरीके से एक सपोर्ट जोन फॉर्म होगा जहाँ पर नए सपोर्ट जोन में मार्केट कुछ इस रेंज के बिटवीन forty three thousand seven hundred and thirty से लेके कहीं forty three thousand seven hundred and fifty के बीच में मार्केट यहाँ पर एक सपोर्ट ले सकता है और हो सकता है कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ पलटता हुआ जाए। इसको भी हम थोड़ा सा माइनर सपोर्ट जोन की तरह ही कंसिडर करेंगे, इसको ज़्यादा हम कंसिडर मेजर सपोर्ट की तरह नहीं देख सकते हैं। बट इसको अगर ब्रीच भी करता है मार्केट तो हो सकता है मार्केट वापस थोड़ा सा नीचे forty three thousand four hundred तक मार्केट नीचे के लिए आ जाए। जब तक ये सपोर्ट लेवल यहाँ पर अभी सेफ रहेगा तब तक हो सकता है कि मार्केट में कहीं ना कहीं अभी भी हम एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट में एक बार बुल ट्राई मार सकता है कि ऊपर की तरफ मार्केट को लेके जाए। बट जब तक अगर मार्केट इसके नीचे भी चला जाता है, forty three thousand seven fifty के नीचे अगर मार्केट चला जाता है, फिफ्टीन मिनट्स का कैंडल क्लोज कर देता है, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में थोड़ा सा मार्केट में प्रेशर देखने के लिए मिले। एक आ, कुछ इस तरीके का एक यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनेगा, सॉरी कुछ इस तरीके का एक यहाँ पर मार्केट में एक जोन बनेगा जहाँ पे हो सकता है कि अगर मार्केट इसके ऊपर निकल जाए तो मार्केट यहाँ पर कल सपोर्ट लेता हो, सॉरी मार्केट इसके ऊपर थोड़ा सा ब्रेकआउट की तरफ जाता हुआ दिखेगा। तो कल अपॉर्चुनिटी के लिए हम Bank Nifty को प्रीफर कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ Nifty.
अपसाइड में यहाँ पर फिर भी Bank Nifty के पास रूम है। इन केस अगर कोई कैंडल यहाँ पर 43,880 के ऊपर क्लोज होता है तो यहाँ से मार्केट के पास 44,000 या 60 80 तक जाने का एक मौका रहेगा। मीनवाइल अगर नहीं जा पाता है तो नीचे की साइड पे भी इसके पास ब्रेकडाउन का जो लेवल रहेगा वो 43,720 के आसपास, 30 के आसपास रहेगा। जब तक ये ब्रीच नहीं करता हम डाउन साइड के लिए प्लान नहीं करेंगे। So this would be the simple analysis for tomorrow. Hope this is helping you. If yes, then please, uh, don't forget to give a thumbs up. Thank you so much for joining us today. We'll, uh, see you back again over the weekend for the market analysis of Monday. Until and unless, have a great weekend.